हाँ जी दोस्तों, तो कैसे हो आप सभी। सो प्यारे बच्चों, जैसा कि सारे CBSE वाले बच्चे जो बहुत दिनों से बेसब्री से अपने Datesheet का वेट कर रहे थे, अब वो फाइनली Datesheet को रिवील कर दिया गया है। तो आज के वीडियो में हम लोग एनालिसिस करने वाले हैं कि क्या Datesheet स्टूडेंट फ्रेंडली है या फिर नहीं है। और बहुत सारे बच्चे मुझसे पूछ रहे थे कि सर क्या Datesheet चेंज हो सकता है, क्या इसके कोई चांसेस है, तो इसके ऊपर भी मैं आपको अच्छे से बताने जा रहा हूँ। सो प्लीज़ वीडियो को ध्यान से ज़रूर देखिएगा, क्योंकि यहाँ से आपको काफ़ी कुछ पता चलेगा एंड उस हिसाब से आपको अपनी प्रिपरेशन को इन्हेंस करना है। तो देखिए, सबसे पहले CBSE ने जो सर्कुलर को रिलीज किया है उसमें ये क्लेम किया है कि दो सब्जेक्ट के बीच में सफिशिएंट गैप को प्रोवाइड किया गया है। क्लास 12th वाले बच्चों के लिए जो जेईई मेन का एग्जाम है उसके साथ आपका Datesheet क्लास ना हो, वो दिमाग में रखा गया है। More than 40,000 combination, combination of subject से जो बच्चों ने लिया है उस चीज़ का दिमाग में रखा गया है। नेक्स्ट प्यारे बच्चों की जो आपका एग्ज़ाम है वो 10:30 ए एम में स्टार्ट होगा, जो कि मेरे हिसाब से अच्छा ही है। बट आपको आज जो लास्ट एंट्री टाइमिंग रहता है वो रहता है 10 ए एम। 10 ए एम के बाद अगर आप एक मिनट भी लेट हुए तो आपको एंट्री नहीं दिया जाता है। तो प्लीज़ इस चीज़ को दिमाग में आप लोग रखिएगा। नेक्स्ट प्यारे बच्चों, यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि Datesheet काफ़ी जल्दी रिलीज किया गया, यानी आप समझ सकते हैं कि ये एकदम सही है। आपको 2 मंथ से ज़्यादा पहले ही Datesheet आपको रिलीज कर दिया गया है। तो ये तो CBSE ने ऑफिशियल सर्कुलर में लिखा है। अब हम लोग क्या करते हैं, एक एक करके Datesheet को एनालिसिस करते हैं प्यारे बच्चों। ओके, तो देखिए सबसे पहले ये क्लास 10th वाले बच्चों का है, जो आपका ऐसे ऊपर ऊपर देखिएगा तो आपको लगेगा कि फिफ्टीन ऑफ फरवरी से स्टार्ट हुआ एग्जाम, बट देखिए जो पहला जो मेजर बच्चों का जो एग्जाम है वो या फिर नाइनटीन ऑफ फरवरी को है जो कि संस्कृत को होगा, या फिर प्यारे बच्चों थोड़ा सा आपको और स्क्रॉल डाउन करना पड़ेगा, या फिर आपका ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ फरवरी को होगा जो कि हिंदी की होगा। तो प्यारे बच्चों देखिए, संस्कृत और हिंदी CBSE ने स्टार्टिंग में रखा है। ऐसा इसलिए रखा गया है क्योंकि पहला एग्जाम CBSE थोड़ा इजी सब्जेक्ट वाला एग्जाम को रखना चाहता है। द रीज़न बिहाइंड दिस कि बच्चे एक बार अपने सेंटर से, अ, कंफर्ट जोन में आ जाए, सेंटर को अच्छे से समझ जाए और बच्चे का जो डर है वो थोड़ा कम हो जाए, उसके बाद जो हार्ड सब्जेक्ट है हिंदी और संस्कृत के कंपेयर में, उसे हार्ड कुछ नहीं होता, बट ये दोनों के कंपेयर में वैसा सब्जेक्ट का एग्जाम लिया जाए। तो इस चीज़ में, इस पॉइंट ऑफ व्यू में मैं CBSE को 10 आउट ऑफ 10 पॉइंट देना चाहूँगा कि यस, ये CBSE ने बिल्कुल सही सोचा है।
तो यानी कि नाइनटीन को बच्चों का पहला एग्जाम होगा आपका, या फिर ट्वेंटी फर्स्ट फरवरी को। ध्यान रखिएगा कुछ और बच्चों का होगा वो मैं नहीं बोल रहा हूँ, बट मैं मेजर बच्चों की बात कर रहा हूँ। ओके, क्लियर है, वेरी गुड। अब देखिए नेक्स्ट जो एग्जाम है वो है क्लास 10th वाले बच्चों का 26 फरवरी को इंग्लिश का। तो आप जो बच्चों ने संस्कृत लिया था उनको तो काफ़ी ज़्यादा टाइम मिल गया, बट जो बच्चों ने हिंदी लिया था उनको भी काफ़ी टाइम मिला। अरे 21 को आप लोग आ जाएगा ना सेकेंड हाफ में घर, उसके बाद 21 का आपको आधा दिन बचेगा, देन 22, 23, 24, अब देख लीजिए प्यारे बच्चों, एंड 25, यानी कि आपको 5.5 डेज का गैप दिया गया, सॉरी 4.5 डेज का गैप दिया गया है। तो क्या इतना कम है? बिल्कुल नहीं, इतना गैप बहुत होता है। तो ये भी आपके लिए एक अच्छा Datesheet को प्रिपेयर किया गया है। क्या आप लोग एग्री करते हैं? Very good. अब मैं आपको चलता हूँ नेक्स्ट सब्जेक्ट की तरफ। तो जो आपका नेक्स्ट सब्जेक्ट है वो है सेकेंड मार्च को, और यहाँ पर थोड़ा सा मैं आ, इस चीज़ से सेटिस्फाई नहीं हूँ। क्यों प्यारे बच्चों? क्योंकि देखिए 26 फरवरी आपका हुआ, I know कि यहाँ पर प्यारे बच्चों जो फरवरी है 2024 का वो लीप ईयर है, तो इसमें आपको गैप कितना मिल रहा है, 27, 28, 29 और फर्स्ट। ठीक है, 4 दिन आपके लिए प्यारे बच्चों सफिशिएंट है, एंड आपको आधा दिन मिलेगा जब आप लोग एग्जाम दे के आएगा। तो 4.5 डेज मेरे हिसाब से सफिशिएंट माना जाएगा साइंस के लिए। एक दिन और ज़्यादा रहता तो अच्छा रहता, बट स्टिल ज़्यादा लालच भी बुरा भला है। तो यानी कि 4.5 डेज एक अच्छा गैप माना जाएगा साइंस सब्जेक्ट के लिए भी। क्या बात क्लियर है प्यारे बच्चों? ये sir ji, then very good. Next आपका यहाँ पर सेकेंड मार्च के बाद देखिए जो आपका नेक्स्ट एग्जाम है वो है सेवेंथ ऑफ मार्च को, यानी कि वापस से 4.5 डेज का गैप दिया गया है सोशल साइंस के लिए, एसएसटी के लिए, यानी कि वापस से सफिशिएंट गैप दिया गया है। ओके नेक्स्ट, बट यहाँ पर जो आपका है वो 3.5 डेज का गैप है। CBSE अगर इसको एक दिन और बढ़ा देता तो ज़्यादा अच्छा होता, क्योंकि मैथ्स में बच्चे को रिवीजन करना पड़ता है। तो यानी कि 3.5 डैश डे का गैप आपको मिलेगा मैथ्स स्टैंडर्ड हो या बेसिक हो, दोनों बच्चों के लिए। उसके बाद कंप्यूटर एप्लीकेशन के लिए ओनली 1 डे का ही गैप दिया गया है, यानी कि जो एग्ज़ाम है वो लास्ट ईयर के कंपेयर में काफ़ी जल्दी ही ख़त्म करवा दिया जा रहा है 10 डेज पहले। I don't know CBSE ने इतना भी ज़्यादा जल्दी क्यों किया, थोड़ा सा और डिले किया जा सकता था। लाइक यहाँ पर जो 7 मार्च के बाद 13 को मैथ्स का एग्जाम दे देते हैं, 16 को कंप्यूटर एप्लीकेशन का एग्जाम दे देते तो वो ज़्यादा बेटर रहता। बट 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 लास्ट के टाइम में CBSE ने थोड़ा सा कम गैप दिया। लाइक CBSE को यहाँ सोचना चाहिए था कि बच्चा पूरा साल कंप्यूटर एप्लीकेशन इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी जैसा सब्जेक्ट नहीं पढ़ता है, तो यहाँ पर एटलीस्ट 2 से 3 दिन का गैप दिया जा सकता था, बट नहीं दिया गया है। तो ये थोड़ा सा ख़राब बात है। बट ओवरऑल अगर मैं Datesheet को रेट करना चाहूँ तो ये मुझे जो Datesheet लगा है, शुरू का सारा सब्जेक्ट ठीक था, बट लास्ट में थोड़ा सा CBSE ने ख़राब कर दिया, यानी कि 6.5 टू 7 के आसपास मैं इसको रैंक करना चाहूँगा। तो प्यारे बच्चों ये डेट आ चुका है, CBSE ने थोड़ा ज़्यादा हड़बड़ी दिखाया है क्लास 10th वाले बच्चों के लिए, बट स्टिल इसी को हम लोग फाइनल मान के चलेंगे। एंड अब ये चेंज होने की चांसेस क्या है, द आंसर इज़ ये बहुत रेयर है प्यारे बच्चों, एक आध सब्जेक्ट के बीच में ऊपर नीचे हो जाता है, बट आप लोग 100% कंफर्म रहिए कि ये Datesheet आपका चेंज नहीं होने जा रहा है। तो ये मैंने कंप्लीट रिव्यू दिया है क्लास 10th वाले बच्चों का। दिमाग में रखिएगा कि क्लास 10th वाले बच्चों का अब मैं काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का सीरीज लेके आने जा रहा हूँ, वैसे क्वेश्चन जो 100% आपके बोर्ड एग्जाम में पूछे जाएंगे, तो प्लीज़ वो सीरीज को फॉलो करती रहिएगा। उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन जरूर कर दीजिएगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जहां पर मैं पहले क्लास 12th वाले बच्चों का भी Datesheet को एनालिसिस करूंगा। तब तक के लिए पढ़ते रहिए। जय हिंद, जय भारत।